मेरा building is in the form of a cylinder okay यहां पर है आपको मेरे से मिस हो गया surmounted by hemisphere ठीक है यहां क्या होना चाहिए था surmounted by hemisphere dome अब इसका क्या मतलब देखो एक building है जो कौन से form में cylindrical form में तुम्हें आपको figure बना के दिखाता हूं यह दिखी यह building है जो cylindrical form में है यह building यह ऐसे कुछ ठीक है एंड इस building is surmounted by means this lander is surrounded by hemisphere dome तुसके उपर एक hemisphere dome कुछ इस तरीके का है ठीक है न तो यह कुछ building का shape है के रहा the base diameter of the dome is equals to two by third of the total height of the building okay चलो बहुत बढ़िया अब दहां सारा चेक करिए बच्छो दिखिए यहां पर अगर हम center रहा है यहां पर ठीक है और यह जो हमारा सिलेंडर उसके बेस का center है दोनों center को में जोइन कर दिया ठीक है और इसका ना में सब्स पॉइंट ए और यह है आपका point B correct तो यहां पर बहुत ध्यान से चेक करेगा अगर हम रेडियस अजूम करें कितनी बेस आपका है मिस फ़ेडों में इसका बेस कहता है सर्कुलर बेस का दाइमीटर है मतलब जो भी डाइमेटर है ठीक है तो सपोस्थ अगर देखिए रेडियस को अगर हम रजीका यह रखना और ठीक है यह रडिश्क नहीं है एक ज़स्का जो डामीटर होगा यह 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 जो डामीटर है वो गितना है तु आपका है मैं जू फेक्ट रोड़ हो जाएगा टेकिन अपका है जो डोम का टॉप ऑल्लय पॉइंट को दो जो डोम फोगा तॉप नाम है आपके पा आपके किसकी बिल्ड़िंग की टिक है तो बिल्डिंग की टो तो टल हाइट कितनी है। इसको में स्मौल है से थिखा रहे हैं सबसके से स्माल एक से च्वाल एच इस दा टोटल हाइट अफ द बिलिंग इस मोलेज किया है टोटल राइड ऑफ द बिलिक दोटो बिलिक कॉन से शेप में मैं पेले फिलेंटर एंप्र हमी स्पिर दो में तो तो टोटल है तो यह नियोंगी टोटल है एबी कुमा समय लें लिए अब त स्रेंटर के थैट हमिल एट होगे है थे तो टूटल है टॉट आप बीलिंग करेक्ट सकेपितलएच अब एकॉर्द ये पुर्णि तॉट इसफस टुट के एकॉर्ट पूरशन आपको क्या बॉल अधिया धार शेक्री आपको बोली या यह पल दीजे कुशिन पको बोल रहा है बेस्काम स्टू वर्थ हैट र्रट से टोटल हीट आप एंट रखा टो इंट गेडार डियागा रखा टू और R is equals to H upon C आ जाएगा तो यहां से R की जो value है वो H by 3 आ गई अब यह हम क्यों निकालना है वो आपको भी हम आगे बताते हैं कह रहा है कि find the height of the building if it contains 63 whole 1 by 27 meter cube of the air कह रहा है find the height of the building अपको निकालना है यानि कि यह पूरा P से B तक आपको find करना है क्या find करना है पीवी find करना है पीवी कितना आपने अजूम किया है एच टोटल हाइट यानि कि आपको टोटल हाइट एच फाइंड करना है और गिवन क्या है if it contains it contains means if building contains this volume of air यानि कि 67 whole 1 by 27 meter cube of air इसमें आती है इसनों मीटर क्यूब से पिचानगे न क्या यह वर्लिम दिया हो है किसका उस एर का जो एर इसमें आ जाती है यहनि कि एक तरीके से अगर इस बील्डिंग में अगर इस बील्डिंग में कितनी आती है 67 one by 20 meter 67 whole one upon 21 meter cube air अगर आती है तो यह जो given data है आपका यही क्या है मोललुम औफ द Kr Оп का डिया सुन थैंक निए टो सब्स दिया उथ बृम अपको उपको यथिक के और शुर्ण पर हम आपको बोल रहें कि व Public और दो बिल्दिंग वोल्म आफ दो बिल्दिंग कितना गिवन आपको यह गिवन ए 67 होल वन बाई 21 मिटर क्यों ठीक इसको सॉल करना तो सवी चोपाता है 21 को 61 से मुल्टिप्लाई कर गरिंगे वन अट कर देंगे तो कर लेते हैं इसको थोड़ा से संपलिफाई कर लेते मिक् और 2714 1220 26 12 plus 13 76 plus 410 बन जाएगा तो 4114 याग आगा पिवास 11407 अप्लस वन करेंगे तो यू जाए आपके पास कितना 1408 और डिवाइड वाई कितना हो गया आपके पास यहां 21 हो गया चेकरो 21 को 67 से मुल्टिप्लाई किया 1407 अब प्लस वन करेंगे तो 1408 डिवाइड बाई 27 ठीक है क्या मीटर क्यू ठीक तो यहां पर हम वालम आप दे बिलिदिंग में 67 होल वन बाई 21 की जगह हम लेख सकते ह एक इतना 1408 अपन में 21 अपसलों नेक्स स्टेप में वॉल्म आप दा बीलिदिंग किसे किसे मिल के बना है सो चो वॉल्म आप दा है मीस्फियर डॉम हमीस्फियर डॉम प्लस वॉल्म आप दा शिलेंडर से इन इस इक वल्स तो कितना बाई गाई 1 4 0 8 by 21 बासन नहीं कि नही है ठीक है है मीस्फियर का वॉल्म प्लस किसका त्लेंडर का वॉल्म ठीक अप सनो सबस्क्राइब के सिलेंडर की हैट कैपिटल एचे कितनी है चलो कैपिटल है अब मेरी बास सब्सक्राइब को आपको बच्चों यहां पर निकालना था क्या टोटल हाइट ऑफ द बिल्डि है यहां पर वॉलुम लिखि़ूंगा है मेश विलूम कितना होता है टू बैट्री अर्क्यू प्लस तो शो रेडिस को कितना अजोंकिया है स्मॉल यार ीया दे आपको ठिक और जो radius hemispher के लिए वही किसके लिए है वही आपके cylinder के लिए तो चेक करो जो hemispher की radius है वही cylinder की radius है इसलिए हमने pi r square h जब किया cylinder का volume तो वहां पे हमने small r का use किया capital h किसका height है आपका capital h height है आपका cylinder का अप सुनो मेरी बात बहुत ध्यान से आपको निकालना क्या है आपको small h का value निकालना है ठीक यहने के यह दो यह जो radius है small r small r की value किसके terms में आनी चाहिए small h के term में ध्यान रखना है ताकि यहां पर यह वाले term में 2.3 और पाई यह तो constant है आर किसके terms में आ जाए small h के terms में क्यूंगी small h ही तो आपको find करना है ना तो सुचो ना कि इस equation में ध्यांसा जाकरो is equals to me कितना हो जाएगा one four one four zero eight upon twenty one तो यह equation देखो आपके पास एक equation है और को information तो नहीं आपको पता एक equation से एक ही unknown निकल सकता है तो यहां पर only one unknown होना चाहिए लेकिन यहां पर प्रॉब्लम क्या कर रहा है capital H भी नहीं पता आपको small r भी नहीं पता आपको तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप क्या करो small r and capital H को change कर लो in terms of in terms of small h सोचो अगर हम r की value small h के terms में लिए है वो तो हम पहले ही ला चुके है क्योंकि हमें information दी थी क्या कि dom का जो डामेंटर है 2 by 3 of the total height of the building था तो यहां से डामेंटर की जगा 2 r रखा हमने और r की value small h के terms में आगई यह काम तो हो गया है यह आर की जगा हम क्या रख सकते है है small h by 3 अब आपके जिम्मेदारी कि आप capital H को किसमें चेंज करने capital H को आप small h के terms में चेंज करने क्योंकि unknown क्या है में जो आपको निकालना है वह आपको small h अगर यह radius है ठीक है तो P से लेके ए तक यह भी तो रडियस होगा चेकरो ना है हमीस्वेर का यह भी तो रडियस होगा ना सेंटर से लेके यह हमीस्वेर के surface तक point peak distance है रडियस है तो यह भी आपका आर हो गया हो गया की नहीं हो गया ठीक ना अब ध्यान से रचेक करिए यह देखे यह जो PB ठीक पूरा PB कि से मिल के बना है आर प्लस H से यह निगे यह small r और प्लस capital H is equals to small h तो यहां से की क्विशन आ जाएगी आपके पास यहां से चेक करिए कहां पर करें यहीं पर करते चलो आर प्लस capital H यहां से क्रोव आर में अगर capital H add करोगे तो यह small h के एक्वल हो जाएगा ठीक है बीडिंग की is equals to small h minus of the small r की value आप already निकाल चुके है small h के terms में ठीक है तो यह आर की जगा आप h by 3 रख सकते हो small h by 3 तो आर की आपने क्या रखने है small h by 3 तो इसको आप capital H की जो वैलू आई वो 2 h by 3 आगे ठीक है यह हमको करना था capital H की वैलू कितने आगी 2 h by 3 आगे बस अप कुछ नहीं करना आपको ध्यान स्टेक करिए यहां पर सभी वैलूस को पूट कर दीजिए और आपका अंसर आ जाएगा देगे कैसे टूं तो बड़ी मैं पाई अभगो आर का क्यूब है है न तो आर खकी क्यूब कर लोने के सब्सक्राइट करना गाइच क्यूब हो घ्राकि तो आटीसेवन तो यहां पार जगा आर क्यूब की जिएगा एच फ्यूब है 9.2 capital H कितना आया था 2H by 3 तो capital H कि जागा हमने 2H by 3 को रख देना है इस इकोल स्टु 1 4 0 8 अपन में 21 अब आपको क्लियर ली दिख रहा होगा इस एक्वेशन में एक ही अन्नोन है और इस एच ठीक है चलो अब दिहां सार चेक करो यहां पे आपके पास कुछ ना कुछ कॉमन आजाएगा कैसे आजाएगा थोड़ा और सॉल्फ कर लेते हैं कि स्टिप में तो यह जागा देखे कितना आपके पास 2.3 इसको ऐसे रेन देखने 2.3 इंटू पाई और एच क्यूब अपाउन में 27 अप्लस पाई अब देखे इंटू एच स्कॉयर एच क्यू तो एच क्यू तो एच क्यू अपाउन में नाइन सीजर 27 ओगे इस इक्वल्स तू कितना वाजाएगा 1408 अपाउन में 21 करेक्ट चलो अब आप दिखी यह आपके पास फर्स्टमें य क्या को बढ़ए हरा यंट से क्रो क्या कोनरा रहे को मैं आ अरगे पास थेहां से यह क्या क्या अपक्या हो क्या क्या टू पाई अच्कू 2 दो भी हुब यहां पे बी स्कुर्ण ये तूप ऑंड ुआच चरू पॉल्याट्टी सेवन इस से क्या अट हम यहां से कमनों लिंक पार में 3 एनके 1 बाय 3 बच जाए का तो 1 बैं 3 प्लस बाइ चक्रोन आ टू पाया च्कु पर रहार चला का निच तुन यह तुन इस तुन इस थी बचाना तो 1 अपन टू पर तुन टू पन टू पर रहां प्लस टू पाई एच्टी आपको बस वैलू निकालना है किसका एच्टू का लिए सबसे वैले मैं आपको इचीज दिखाता हूं देगे 2 पाई एच्ट क्यू अपन 27 इंदा प्रैकेट इसको सॉन को लोटी अप्लस ओन किता लिगा फॉर भाई फ्री इस इकोल से लिए लो ना वन थी प्लस ओन फूर थी और फॉर जीरो एट अपन टून टीवन टिक फिन एक से स्टमें जान सरा चिक करिए यहां सवाँ जाएगा एच् चूब में टूप आयो फोर मल्टिप्लाइब थे तो यहां के डिवाइड में आ जाएंगे तो यह मुल्टी सेवन इन्टू थी नहां आगे आपके मुल्टिवलाई मैं बस अभी एच्ट की वह लूट निकालने कोशिश करते हैं इसको कैसे सॉल्फ करेंगे अब यहां से सब्सक्राइब करें तो क्या करें क्या करें क्या क्या करें कुछ और कैंसे लोगा नहीं तो देखते हैं रहा कुछ नीए बोले जारे 22.7 रखना है इंटू फोर करेक्ट अब देखे ए 7 से 7 आपका कैंसल हो गया ठीक है तो यह तो और यह तो शेंज आ और फिर 0 और फिर टू फोर दाएट ठीक है उसके बाद टू तू तू जा फोर और टू तू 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 जा फोर और टू तू तू चो नीची 22 बचाए थोड़ा यहां पर करके दिखा देता हूं उपर क्या बचा है दिखो 176 तो 176 इंटू 27 और अपॉन में कितना बचाओ आपके पास 22 बस ठीक है तो मेरे खाल से तो यह 11 से जाएगा दिखो 11 टू जा गया होता है 22 अब 11 बंजा 11 तो यहां कितना मजागा आपके पास 16 ओगे फिर फाइनली आपके पास बचाहा एट इंटू 27 ठीक लेफ्ट में क्या बचाहता है एच क्यू तो ध्यान से चैकरो एच क्यूब इस इक्वल्स तू क्या होगा आपके पास एट इंटू 27 यह ऐसा आपके पास कुछ आ गया ठीक है अब यहां पर करके यहां जाएनी थोड़ाइट इस करिए एच क्यू इस प्रेट करीएगा एच क्यू इसी को अपने क्यूब लिखा एंट इटू 27 किसका क्यों वह सब्सक्राइब लेगा जिक है आप इसको गया लिख सकते हो एच क्यू इस इप्वल्स तो टू इंटू इंटू थी का होल क्य पूरे पर हमने क्यूब लगा दिया है अगर आप क्यूब रूट ले लिए अगर आप क्यूब रूट लेने चाहते हो एनकि एच्छ गोड़ टू इंटू त्री यह उगे एक तो 6 का क्योब और सक्च्राइब रूट लेना है ने इसकी पावर वन भाए तरी तो बता हो गाना यहां से बटाएंगे तो यहां के आजाएगी वोल पर वन भाए ठ्याज़ेरी चेकना टूथी जास एक्स और यह क्यूब लगाए तो 6 पे क्यूब मैंने लगा दिया इतर से क एक यह बस्तों कि यह सब्सक्राइब को आपको सब्सक्राइब कर लिए इसमें खास बात किया थी इसमें खास बात ती कि जो अनोन आपका इसमाल एच टोटल हाइट ऑफ बिल्डिंग बस उसी को आपको एक्विशन में बचा कर रखना था बाकि सबको गयाप करना था सबको करने का मतलब है कि जो स्लेंटर की हाइट अपिटल एच उसको भी स्मॉल आर्ट के टम्स में लेकर आना था चाहें कैसे भी आप लेकियो ठ स्मॉल आर्ट था आपका ठीक है स्मॉल आर्ट को भी आपको स्मॉल एच के टम्स में लेकर आना था ठीक एक बार फिर से वीडियो देखेगा नहीं समझना है तो बहुत इंपॉर्टन कोशन प्रिया कोशन है तो एक्सरसाइब